ये अव्यक्त इशारे, मधुरता का गुण धारण कर मधुसूदन का नाम बाला करो। मधुरता की सौगात सदा साथ रखना, सदा मीठा रहना और मीठा बनना। जैसे मकर संक्रांति के यादगार में तिल और साथ मीठा मिलाकर खाते हैं, यह भी संगठन की शक्ति दिखाई है। तिल आत्मा के बिंदु स्वरूप का और मिठाई मधुरता का। तो जब आप आत्मिक स्थिति में स्थित रह मधुरता के मिठाई खाते और खिलाते हो तो संगठन एक हो जाता है।